गुरु नानक को कौन नहीं जानता। वह मुगल सम्राट बाबर के समय में हुए। उन्होंने भारत पर बाबर के हमले को अपनी आंखों देखा था। उसमें लोगों पर जो मार पड़ी, उससे उनके दिल को कितनी चोट लगी, उसका अनुमान उनकी कविता की इन पंक्तियों से लगता है। ऐसी मार पई कुरलाने तक दर्द न आया। लोगों पर इतनी मार पड़ी कि वे बिलबिला उठे। क्या तुम्हें इसका दर्द महसूस नहीं हुआ? नानक ने इंसान का दिल पाया था, उसमें सबके लिए दर्द था। वह चाहते थे कि सब लोग मिलकर भाई भाई की तरह रहें, एक दूसरे को प्यार करें और एक दूसरे को दुख दर्द में हाथ बटावें। ये तब संभव हो सकता था जब लोग सादगी और परिश्रम का जीवन बितावें, कोई किसी को छोटा या बड़ा न समझे और दुनियादारी से ऊपर रहें। गुरु नानक के जीवन में ये सब गुण भरपूर थे। एक बार वह किसी सभा में बहुत देर तक बोले। उसके बाद उन्हें प्यास लगी तो उन्होंने कहा, शुद्ध जल लाऊं। एक पैसे वाला भक्त चांदी के गिलास में पानी ले आया। गिलास लेते समय नानक की निगाह उसके हाथ पर गई। बड़ा कोमल हाथ था। नानक ने उसका कारण पूछा तो वह बोला, महाराज, बात यह है कि मैं अपने हाथ से कोई काम नहीं करता। घर में नौकर चाकर सारा काम करते हैं। नानक ने गंभीर होकर कहा, जिस हाथ पर कड़ी मेहनत से एक आध चक्का नहीं पड़ा, वह हाथ शुद्ध कैसे हो सकता है? मैं तुम्हारे इस हाथ का पानी नहीं ले सकता। इतना कहकर नानक ने पानी का गिलास लौटा दिया। गुरु नानक घूमते रहते थे। एक मर्तबा घूमते हुए वह एक गांव में ठहरे। वहां के लोगों ने उनकी खूब खातिर की, सब तरह का आराम पहुंचाया। जब वह वहां से चलने लगे तो तो गांव वालों को आशीर्वाद देते हुए उन्होंने कहा, ये गांव उजड़ जाए। गांव वाले यह आशीर्वाद सुनकर हैरान रह गए। सोचने लगे, क्या उनकी सेवा में कोई कसर रह गई? लेकिन उन्होंने कहा, कुछ नहीं। गांव के कुछ लोग उनके साथ हो गए। नानक दूसरे गांव में पहुंचे, वहां रुके, लेकिन वहां के लोगों ने उनकी ओर ध्यान नहीं दिया। उनकी खातिरदारी तो दूर खाने पीने के लिए भी नहीं पूछा। वहां से विदा होते समय नानक ने आशीर्वाद देते हुए कहा, ये गांव आबाद रहे। पीछे के गांव के लोगों से अब नहीं रहा गया। उन्होंने कहा, गुरुजी, यह क्या बात है? जिन्होंने आपकी खूब सेवा की, आपको अच्छी तरह रखा, उन्हें आपने उजड़ जाने का आशीर्वाद दिया और जिन्होंने आपको पूछा तक नहीं, उन्हें बस जाने का आशीर्वाद दिया। नानक ने जवाब दिया, जहां हमारी खूब मेहमानबाजी हुई, वो गौ फूलों की बस्ती है। मैंने कहा, वो उजड़ जाए तो इसका मतलब था कि वहां के लोग बिखर जाएं। वे जहां जाएंगे, अपने साथ अपनी मोहब्बत की, अपनी सेवा की महक ले जाएंगे, लेकिन जिस गांव के लोगों ने हमारी पूछताछ नहीं की, वहां कांटों का ढेर था। हमने कहा, वह बस जाए तो उसका मतलब था कि कांटे एक ही जगह रहें, फैलकर लोगों को दुखी न करें। बचपन से ही नानक साधु संतों के साथ रहना पसंद करते थे। अपने गांव तलरी से कुछ दूर जंगल में घूमते थे। एक बार उनके पिता ने काम धंधा करने के लिए उन्हें कुछ रुपए दिए। संयोग से नानक को कुछ साधु मिल गए। ये साधु कई दिन से भूखे थे। नानक के पास जो कुछ था, खाने पीने पर खर्च कर दिया। सोचा, भूखों को भोजन कराने से बढ़कर ज्यादा फायदे की बात भला और क्या हो सकती है।
ये ये सौदा ही सच्चा सौदा है। ऐसे ही एक दिन वह कुएं से नहाकर लौट रहे थे तो एक साधु मिला। बड़ी बुरी हालत में था। नानक का दिल भर आया। उन्होंने अपने पास का सब कुछ उसे दे डाला। फिर आगे बढ़े तो अचानक उनकी निगाह अपनी अंगूठी पर पड़ी। वह साधु के पीछे दौड़े और अंगूठी भी उसे दे आए। बाद में नानक ने घर बार छोड़ दिया और दूर दूर तक की यात्राएं करने लगे। बगदाद होकर वह काबुल गए। वहां बाबर उन्हें बुलाया और उनके आगे शराब का प्याला रख दिया। नानक ने कहा, हमने तो ऐसी शराब पी रखी है जिसका नशा कभी उतरता ही नहीं है। वह शराब हमारे किस काम की जिसका नशा कुछ देर बाद उतर जाए। गुरु नानक के पास प्यार का अनंत भंडार था। वे सबको प्यार देते थे और इस बात की चिंता नहीं करते थे कि उनके साथ कोई कैसे बर्ताव करता है। उनका एक साथी था भाईवाला। वह जहां जाते थे भाईवाला को अपने साथ जाने से नहीं रोकते थे। न कभी रबाब वाले मर्दाना को साथ रखने में उन्हें हिचकिचाहट होती थी। लेकिन कहते हैं, एक बार नानक ने चंद्रलोक जाने की इच्छा की। उन्होंने दोनों साथियों से कहा, आप लोग यहीं रहो, मैं अकेला ही चंद्रलोक होकर आता हूँ। साथियों को बड़ा बुरा लगा। वे नहीं जानते थे कि वे लोग ऐसी यात्रा से वंचित रहे। उन्होंने कहा, आप हमें साथ साथ जाने से क्यों रोक रहे हैं? नानक मुस्कुराकर बोले, अरे भाई, ये यात्रा न तो पैदल चलकर करनी है, न किसी सवारी में बैठकर, ये तो ध्यान या योग विधा के सहारे करनी है। उस विधा का आप लोगों को कोई अनुभव नहीं है। इस पर साथी मुस्कुराते हुए कहने लगे, गुरुजी ठीक है, आप जाइए और जल्दी वापस आइए, हम आपका यही इंतजार करेंगे। गुरु नानक के बारे में कुछ मजेदार बातें कही जाती है। कहते हैं, जब दुनिया में उनकी सांसों का इंतरा टूट गया तो स्वर्ग में पहुंचे। वहां बड़े उदास रहने लगे। एक दिन भगवान ने पूछा, आप उदास क्यों रहते हैं? नानक ने उत्तर दिया, ये कैसी जगह है स्वर्ग, न यहाँ मकई की रोटी है न सरसों का साग। भगवान ने पूछा, यह मकई क्या है और सरसों का साग किसे कहते हैं? नानक बोले, महाराज, आपने ही तो ये चीजें बनाई हैं और आप ही इन्हें नहीं जानते। भगवान ने कहा, चीजें मैंने जरूर बनाई हैं, पर उनके नाम तो इंसान ने रखे हैं। ये कहानी किसी के भी दिमाग की उपज हो, लेकिन इससे एक बात साफ है और यह कि नानक को हमेशा सादगी की जिंदगी पसंद रही। नानक सच्चे दिल के थे और वैसे ही दिल के लोगों को अपने नज़दीक मानते थे। उनके दो बेटे थे, पर उन्होंने गुरु की गद्दी किसी को भी नहीं दी। उस गद्दी पर बिठाया उन्होंने अपने एक साथी को, जिसका नाम लहना था। वह नानक की सेवा में रहता था। पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन बड़ा ही सच्चा और दिल से सेवा करने वाला था। उसके संस्कार बड़े ऊंचे थे, पर जाने कैसा उसका मन गुरु नानक की ओर से हट गया।
वह उन्हें छोड़कर अपने गांव चला गया। जब नानक के सामने समस्या आई कि उनके बाद गद्दी पर कौन बैठेगा तो नानक पैदल चलकर लहना के गांव पहुंचे और उसके द्वार पर दस्तक दी। लहना बाहर आया तो गुरु नानक ने पूछा, तुम्हारा नाम? लहना ने सोचा, ये भी खूब है, इतने दिन इनकी सेवा की और यह मुझे पहचानते तक नहीं, मेरा नाम पूछते हैं। फिर भी ऊपरी सद्भाव दिखाते हुए वह बोला, मेरा नाम लहना। नानक मुस्कुराए, बोले, तुम्हारा नाम लेना, मेरा नाम देना, मैं तुम्हें तुम्हारी चीज सौंपने आया हूँ। इतना कहकर उन्होंने गुरु गद्दी पर लहना को बिठाने की विधि पूरी कर दी और उनका नाम अंगद रख दिया। नानक ने बहुत दुनिया देखी। वह पच्चीस साल पैदल घूमे। सत्तर साल की उम्र में उन्होंने दुनिया से विदा ली। नानक को हिंदू प्यार करते थे, मुसलमान मोहब्बत करते थे। उनके शरीर छोड़ने पर हिंदुओं ने उनकी समाधि बनाए, मुसलमानों ने उनकी कब्र बनाई। लेकिन रावी नदी एक साल बाद समाधि और उस कब्र को बहाकर ले गई। उसने ये सिद्ध कर दिया कि जो प्यार की दरिया बहाता रहता है, उसकी जगह लोगों के दिलों में होती है, समाधि या कब्र में नहीं।